बिग बॉस OTT2 में जिस बल का इंदिजार था वो आ गया चोदा अगस्त की रात फिनाले हो गया और राव साहब यानिकी एलविश यादो विनर बन गए विनर बनने पर एलविश यादो को बिग बॉस OTT2 की ट्रोफी के साथ 25 लाग रुपए का कैश प्राइस मिला वही बता दे कि अभिशेक मलहान फर्स्ट रणर अप रहे जबकि मनिश यादो ने रचा इतिहास विश यादो ने बिग बॉस OTT2 का विनर बन कर इतिहास रच दिया है बिग बॉस के 16-17 साल की इतिहास में कभी ऐसा नहीं हुआ जब कोई वाइल्ड कार्ट शो जीता हो लेकिन इस बार ऐसा ही हुआ बता दे कि बिग बॉस OTT2 के फिनाले में खुद सर्मान खान ने भी ये बात कही है कि अगर इस बार एलविश यादो जीत गए तो इतिहास बन जाएगा और सच में ऐसा ही हुआ अभिश यादो ने बिग बॉस OTT2 में आकर घरवालों के साथ साथ शो का भी सिस्टम हिला दिया अभिश यादो ने अपने वन लाइनर, गेम प्लान और स्ट्राटिजी से शो जीत लिया अभिशेक और एलविश में थी कड़ी टककर वोटो और फैन फॉलोईंग के मामले बीट अभिशेक और एलविश के बीच काटी की टककर देखी गई फिनाले पर 15 मिनट के लिए लाइव वोटिंग खोली गई जिसमें टॉप टू फाइनलिस्ट यानि की अभिशेक मलहान और एलविश यादो के लिए वोटिंग होई सलमान ने बताया कि अलविश और अभिशेक के बीच वोटो के लिए कड़ी टककर होई ऐसे हुई वोटो के किन्ति बताया ज़ा रहा है कि Big Boss OTT2 का विनर और फिनाले पर 15 मिनट के लिए खोली गई वोटिंग लाइन के आधार पर तैय किया गया है उसमें Elvish Army ने फुकरा इंसान यानि कि अभिशेक मलहान को मात दे दी और गुरुग्राम के छोरे Elvish Yadur ने रिकॉर्ड बना दिया वही बता दिया कि Elvish Yadur के विनर बनते ही ट्विटर पर जश्न मनाये जाने लगा उनके ममी पापा और परिवार की भी खुशी का ठिकाना नहीं रहा फेंस ट्विट पर खूब जश्न मना रहे और कह रहे कि आखिरकार सिस्टम की सरकार बन ही गई